सुमालिया के एक ऐसा बंदा जो सिर्फ चलना चाहता था बट डॉक्टर के एक थौट ने उस बंदे की पूरी लाइब को अंदर से जगजोर के रख दिया। मातर एक थौट ने उस बंदे को पूरी तरह से बदल के रख दिया। बट कहते हैं न कि वहां तूफान भी हार मान जाता है जहां कस्तियां खुद जित पर होती हैं। और आज की पीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे बंदे पर जो लॉंग रेस का पेताच बास्सा बना। एक ऐसे बंदे पर हैं जिसने लॉंग रेस को एक नहीं कई वार जीत के बता दिया कि सिकंदर बनने के लिए खुलामों जैसी मैनत करने पड़ती हैं। अपने वार्डी को प्रैक्टिस पर प्रैक्टिस करके हाट करना पड़ता है। तब जाके मिलती है बंदे को सकसेस। तब जाके मिलता है बंदे को परफेक्शन। फरा खुद बताते हैं कि प्रैक्टिस के दोरान वो एक पीक में 120 मिल तक दोड़ जाते थे। विकॉज वो जानते थे कि प्रैक्टिस बंदे को परफेक्ट बनाती है। प्रैक्टिस ही वो चीज है जो बंदे को काम्याब बना सकती है। और इसी परफेक्शन के तलास में ये बंदा 120 मिल तक तोड़ जाता था, फरा के बश्पन का एक किस्सा है, लोग बताते हैं कि बश्पन में फरा का एक्सिटेंट हो जाता है, एक्सिटेंट के बाद डॉक्टर ने कहे दिया था, कि अब आप रेनिंग करने के लायक नहीं हो, अब आपसे रेनिंग नहीं हो पाएगी, बढ़ ये बंदा किसी की नहीं सुनता, और ना ही किसी को मानता है, बॉस फरा ने धीरे धीरे चलना इस्टाट किया, फिर रेगना, फिर तोड़ना, फिर सबसे तोड़ना, और इसकदर एक सिंपल सा बंदा, लाउंग रेस का बेताज बास्ता बन गया, आज की डेटवे ये बंदा, लाउंग रेस के कई रिकार्ड खुद बनाता है, और खुद ही तोड़ देता है, और कई सारे ऐसे रिकार्ड लेकर घूम रहा है, जिने तोड़ बाना, दुनिया के लिए मुश्किल है, वास फरा का रनिंग सो कोई बास्ता ना था, बढ़ डॉक्टर के एक थोट ने, बंदे को अंदर से हिला डाला, और इसकदर उस बंदे के पागल पन ने, उसे रनिंग का चैंपियन बना दिया, जो बंदा सिर्फ चलना चाहता था, उसके एक चुनून ने, उसे उलम्पिक का चैंपियन बना दिया, और 33 की एज में गोल्ड मिडल जीत कर, ये सावित कर दिया, कि एज इज इस्ट नंबर, असली चैंपियन तो जहन के अंदर होता है, बॉस फराइक बेहत करीब घर में पैदा हुए थे, जहां दो वक्त की रोटी मिल पाना बेहत मुस्किल थी, और इसी रोटी की तलास में, ये बंदा होटल में वर्क किया करता था, बट जब मैनत रंग लाती है, तो सब कुछ बदल के रख देती है, नाम भी और निसान भी, आज ये बंदा खुद है, सहकुडो करीब बच्चों की मदद करता, उनके सिच्छा स्वास्त का खुद खर्चा उठाता है, बहुत जिंदगी सब को मिलती है, मौका सब को मिलता है, आप्सन सब के पास होते है, रोज मर मर के जीने का, या फिर एक दिन मर के, हर रोज सपनों के लिए जीने का, क्योंकि अगर मैनात का कोई आप्सन होता, तो एक करीब घर का लड़का, कभी भी चैंपियन नहीं होता, इसलिए वो कर के दिखाओ, वो पन के दिखाओ, जो तुमारा सपना है, अगर आप चाहते होगी, मैं अपना फेस रिवेल करू, तो नीचे कमेंट वॉक्स पर चरूर बताना, और मुझे इंस्टा में फोलो कर लेना, मेरे इंस्टा कर लेंग की नीचे डिस्क्रिप्शन वॉक्स में, मैं चल दी, वहाँ पर अपना फेस रिवेल करने वालों,